हेलो, वेलकम एबरिपरड़ी, आप अगर सोच रहोंगे कि कितने मार्क्स पे परसेंटाइल कितना आने वाला है आप ऐसा उमीद करके आए होंगे कि मेरे अगर 300, मैं एक आकरा बता रहा हूँ कि अगर मेरे 300 नमबर आये हैं तो मिझे 100 परसेंटाइल आएगी मेरे अगर 200 नमबर आये हैं तो मेरे कुछ और परसेंटाइल आएगी मेरे अगर 100 मार्क्स आये हैं तो कुछ और परसेंटाइल आएगी लेकिन मैं आपको ये जो परसेंटाइल वर्सेज जो मार्क्स का खेल है इदम बारीकी से बता दूँगा ताकि आपको कोई दूसरे और जगा जाने की जरूत नहीं पड़े अगर आप पोड़ी बारीकी से इस वीडियो को समझ लोगे तो फिर आपको ये सारा खेल समझ में आ जाएगा और जो आप सोच रहोगे कि मेरी इतनी माकसा है मेरी परसेंटाइल एक क्या आई है इसलिए आप बेचैनी जो है आपकी खतम हो जाएगी तो अगर इससे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं जो खुद हूँ वो एक एनाईटियन हूँ और मैंने इस प्रोसेस से बहुत मिस टू टाइमस जो है वो मैं गुजड़ चुका हूँ ओके तो मुझे एक्स्प्रियेंस हो चुका है और यह जो थर्ड टाइम है तो मुझे पता है कि आखिर यह कैसे नॉर्मलाइजेसन होता है क्या जो है वो प्रोसेस है ओके तो आपको जो काउंसलिंग है ओके आपकी प्रिप्रेशन स्ट्राइजी से लेके मिस आपके अडमीसन तक मैं आपको इस शैनल पर जो है वो गाइडेंस करते आओंगा सो प्लीज सब्सक्राइब कर ले शैनल को अब देखिए बात करते है में आपकी कि जो आपकी एकर मार्क्स हाई है कितना जो भी आप मार्क्स कैल्कूलेट कर रहे हो या फिर आपकी जो एक्स्पेक्टेशन है उस मार्क्स के हिसाब से क्या आपकी परसेंटाइल आती है तो इसका सीधा सा जवाब है नहीं ओके आप सोच रहे होंगे हाँ लेकिन नहीं ओके देखिए अगर ऐसा होता है सिफ्ट में यह वह टोटली नॉर्मलाइजेशन का खेल होता है कि कितनी परसेंटाइल आएगी क्योंकि यह जो एक्जामिनेशन है यह एट सिफ्ट में हो रही है या फिर कभी एट से जादा होती है कभी एट से कम होती है लेकिन अराउंड मोर देन वन सिफ्ट में जब भी आपकी एक्जाम होती है तो फिर आपका यह जो है नॉर्मलाइजेशन होता है मैं आपको बताना चाहूंगा कि आगर आपको याद हो कि 2020 में जो है वह 14 टॉपर्स थे ओके फॉर्टीन को इस्टुएंट को जो है वह 100 परसेंटायल आए थी तो ऐसा कैसे हो सकता है बिलकुल हो सकता है जैकि अगर इभेन किसी सिफ्ट में अगर आपके 300 में 300 मार्क्स नह उस सिफ्ट में ओके विस पर्टिकूलर सिफ्ट में उस सिफ्ट काहीं में बात कर रहा हूं जैसे कि 20 मावा बात करता हूँ तो अगर बात करता है वह जो हाई तो आपको पता है वो तीनों शूर्ट जो है उन्हें 100 परसेंटाइल दिया जाएगा ऐसा ही खेल होता है मिस यह जो नॉर्मलाइजेशन पर टोटली लिपन करता है तो आप सोच रहोंगे कि मुझे माक्स कहीं भी बताइं मैं डाल दू कोई कोई वेबसाइट मिल जाए कोई आप मिल जाए कोई यूटूब का चैनल मिल जाए और वो मैं बता दू अपनी माक्स और वह मुझे मेरा परसेंटाइल बता दे ऐसा कोई वी जो है वह 100 परसेंट राकुरेट नहीं कर सकते हैं इवन अगर आप एंटिया वाले को भी अगर सुनेंगे अगर आपके सिफ्समें जो कुशन का कि लिवल हाड था कुशन का लेवल जो है वहीं आप से कुशन नहीं बने घर सभी स्टुट्स के लिए वह तो पड़ो पर का पैटर्न हाड था तो फिर अगर यह कम मास्ध भी आ रहे हैं तब भी आपके पर्सेंटाइल और वही जब examination जही मैंने अप्रील में दिया तो अप्रील में मेरी मार्क्स वह 179 ओके लेकिन 117 मार्क्स आने के वापजूद भी मेरी परसेनटाइल 91 चले गई तो आपको यह बात थोरा समझ के आया होगा समय में आया होगा कि मार्क्स से परसेंटाइल directly related नहीं है, थोरा जो है वो normalization का भी जो है, वो खेल हो जाता है हाँ, लेकिन ये बात तो सही है कि अगर आपके marks बहुत कम है तो आप percentile भी जादा expect नहीं कर सकते हैं जितना जादा number होगा, उतना जादा percentile होगा, लेकिन कोई भी direct linear equation आप नहीं लगा सकते हैं कोई भी formula direct नहीं लगा सकते हैं उसमें जो है, वो सारे shifts को analyze करना पड़ता है, उसके बात जो है वो percentile आपका निकल के आता है तो इसलिए आप सभी जो है वो चिंता ना करें अगर आपके shift में जो है और 92.94.2 परसेंटाइल गए थी और सकेंड टाइम में जो मैंने अटेम्ट दिया तो उसमें जो है वो percentile मेरी marks मेरी 170 आई थी लेकिन 117 मार्स आने के वाब जूद भी मुझे जो है वो 91.91 परेंट कुछ परसेंटाइल है नहीं मिला था तो आप समझ गया होंगे कि मार्स से जो है वो डैरेक्ट रिलेशन कुछ भी नहीं है नॉर्मल एजिसन का यह सारा खेल होता है और नॉर्मल एजिसन के जो और मुले है वह आपको जहीं मेंस के वेबसाइट पर आम से निकल जाएंगे लेकिन आपको टेंसन लेने के जुरूत नहीं है आप सभी जो अपना प्रिप्रेशन पर ध्यान दे यह जो है करते है कर्म करो फलकी चिंता मत करो वही बात मैं भी आप सभी को करना चाहूंगा क करना चाहूंगा कि आप सभी जो हो अपने प्रिप्रेशन पर ध्यान दे और चैनलों को जरू सब्सक्राइब करें करें कि अपर फ्री ओफ कांशलिंग और साधी डिलेलेटर्स निव्ज आपको मिलती रहेगी तो थैंक्स वर वाचिंग वीडियो है वागोड देः